वीडियो से अगर आपको कोई मदद मिलती है इस वर गेटिंग बेनिफिटेट प्लीज लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए और कल रात को हमने वीडियो नहीं बनाई थी मेरी थोड़ी काम था तो मैं नहीं कर पाया कल मैं ग्रूप में भी ज्यादा अक्टिफ था नहीं मैं अगर आप चैनल फॉलो करते हो तो आपको पता हुआ कि मैंने एक क्रूड में किया है और यह की एकी ऐसी पोइंट वाला बीच में उससे पहले एक साथ लिया था तो वटेवर इट इस हमने अच्छा अच्छी पोइंट वाला एक ट्रेड आज क्रूड में कमाया बट एक चीज में कल मैं ने क्रूड के वैसे लेबल तो दिये थे जोन पर अगर आप इसको मैस करोगे तो साथ आपको ट्रेडिंग लेबल्स मिल जाएंगे बट हमने और यह चैनल पर देखोगे अच्छी पर आपको मिल जाता है मार्केट में अच्छी पर आपको मिल जाता है मार्केट में अब हम अगर आते हैं अभी अगर आते हैं आज का कल का विव करेंगे क्यों आज का रिव्यू के लिए तो कुछ है नहीं खली एक चीज आपको बोलूंगा अगर आज भी मार्केट में किसी ने ट्रेड किया होगा बहुत लोगों को आपने देखा होगा बड़े-बड़े कमाते हुए ट्विटर में लोगों ने लिया था ब्यारिस वाला फ्यूचर सॉट किया था लोगों ने पर अगर आप निफ्टी देखोगे यहां से और यहां इसे को पांच मिनिट में विदिन फाइब मिनिट्स निफ्टी आज मूवड 400 पॉंट्स विच इस लाग इंसें इंडिया में अपनी ट्रेडिंग हिस्ट्री में ऐसा वलाटिलिटी देखा नहीं होगा और यह मैं इस कांडल को बोल रहा हूं यह वाली स्पेसिविकली यह कांडल से पहले भी 100-300-200 पॉंट की मॉमेंट हुई है बड़ लुक अ दिस कांडल यह 400 पॉंट की मॉमेंट है 400 मॉमेंट अल्मोस्ट यह कांडल को ऐसे फोटो लेके फ्रेम करते ना चाहिए बच्चों को दिखाने के लिए के हमारे जवाने में एक कैंडल निफ्टी का ऐसा बना था 400 पॉंट वाला दिस ऑल्सो पाँच मिनिट का टाइम फ्रेम ओके इस फाइप मिनिट टाइम फ्रेम अजितर निफ्ट करेंगे इस केंडल को तो बोलने का मितल हमें यह था कि इस तरह की मार्केट में पताने किन लोगों ने कितना पैसा कमा या होगा जितनव ने बेटीस्टी लिया होगगा उवियसली पैसा कमा आ होगा एक trade जो बनती थी मेरे काल से यहां से trade जो बनती थी अगर किसीने sell लिया होगा तो पता नहीं उसकी हिम्मद बनी होगी के नहीं होगी रुकने के लिए विकास चार बार ये तीन बार तो ये वो point को टच करके आगा चाथ चौथा बार में ये उपर उड़ जाता तो बहुत से मेरे लिये तो निफ्टी में कोई trade अज बनता भी नहीं है नहीं है किया नहीं वालग बाते है एक trade बनती थी येवाली trade हम ले सकते थी ये वाला जो trade थी ये वाला इतना दिन बैंक निफ्टी में कोई ठीकता नहीं है बट मेरा बोलने का मतलब यह था इंसेन बोलाटिलिटी का एक्जाम बोल दिने का कि अगर आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में आज के बतारिक में मार्केट में ट्रेड कर रहे हो तो आप do not stay more than 5-10 minutes क्योंके आप या फिर stop loss tight रखो कोई भी ब्रोकर बिना stop loss का अगर आप ट्रेड करते हो कुछ-कुछ ब्रोकर में मुस्किल होती है तो उस केस में मत करो ओनली trade with stop loss only या फिर stocks में करो इंडेक्स छोड़तो थोड़ी दिन के लिए या फिर जल्दी पकड़ो scalping ही कर सकते हो आप इंडेक्स में moves आपको दिखेंगे बहत अच्छे-च्छे बट उजह पता नहीं कितरी लोगो उने ये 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 वाले को छोड़े ये वाले पकड़ सकते थे लोग अब कल की बात करेंगे कल हमारी वैसे रेंच काफी बड़ी है और कल मेरा जो व्यू है उपर का मार्केट मुझे अच्छली दिखने ही रहा है unless they will try to fool the retailers वेबकूफ अगर ना बनाने की कोशिस करें मुझे मार्केट उपर कल दिखने ही रहा है जितना डेटा मैंने दिखा है और प्रफाइलिंग बगर मैंने देख लिए है इसकी जो next day की जो प्रफाइलिंग बनती है वो basically bearish ही बनती है और मुझे जो लग रहा है ये कल ये बाला जैसा pattern है ये इसको repeat सायद करें possible हो guarantee किसी चीज की नहीं है possible हो तो अगर बाइचास ये gap down होता है anywhere it is gapping down bank nifty above 17,500 अभी 900 पोइंट प्लस gap of कहीं पे भी करता है आपको ये वाली movement फिर से मिलेगी sale वाली morning में ही आप sale कर देना कहा तक sale करोगे आप S1 तक sale करना ठीक है आप कल S1 तक sale करना 16,179 तक ठीक है अगर gap up होता है जो मेरे को बहुत मुश्किल लग रहा है मुझे लग रहा है कि कल सायद gap down हो जाए ठीक है सायद gap down हो जाए क्लोजिंग बहुत इंपोर्टन होती है हो जाया gap down में हमारा हम सिर्फ confident क्योंके volatile market है मैं सिर्फ 1 या 2 या 3 trade के मेरे में लोंगा आपको जो लेना है अपलो उसके हिसाप से में काम करूंगा और लोंगा तो मेरी एक scenario 1 bank nifty 17,520 pivot जो है अपना उसके उपर कहीं पे भी यह gap up हो हम price rejection देखके red candle देखके sale करेंगे एक red candle दिखा आपको sale करना है ideally ठीक है sale करेंगे और हमारी target होगी 16,200 तक at least scenario 1 scenario 2 bank nifty gaps down below 16,162 that means 800 points gap down possible है gap down कर सकता है तो second scenario में हमारी trade यहां से confident अगर यह पहला 15 base minute में यहां पे gap down कर देता है confidently आपको sale करनी है 600 points के लिए 15,437 S1 से लेके S2 बिंदास यह scenario में तो बिंदास 9.30 से पहले अगर यह यहां पे आ जाता है gap down हो यहां फिर से लिचे आये कैसे भी हो ठीक है कल हम 15,500 market को देखेंगे इस तरह तक में जाओंगा नहीं जा सकता है market आप stopless trail कर सकते हो बढ़ हमारी trading इसी बीच में रहेगी selling की ठीक है scenario 1 scenario 2 इसके इलावा मेरे पास और कोई scenario है एक scenario side scenario है अगर यह flat open हो जाता है gap up का बोल दिया gap up का एक scenario है gap down का एक scenario दोनो cases में ही मेरे sale है buying मेरा कल कुछ है नहीं ठीक है buying कल कुछ मेरा है नहीं क्योंको मुझे बहुत कम लगता है यह S1 में reject करेगा scenario 3 अगर bank nifty flat open होता है तो मेरी selling फिर सही है इससे 17500 से मेरी selling मनती है इसको scenario 1 के साथ आप मिला दो इसलिए मैंने बुल ला था any level above 17526 यहां से या इसके उपर कोई भी level यहां से start होती है price rejection आप sell करना दिन भर कहीं पर भी ठीक है दिन भर मतलब हमारा व्यू 11-11 बजी तक रहता है उसके बाद अलग से देखना पड़ेगा 11-11 तक आप यह व्यू में काम कर सकते है तो दो ही scenario हमारी वे तीसरा scenario है बट उसमे भी level sell का अपना यही है आज थोड़ा फटाफट कर देंगे कि यह market में इतना strong view देना तो बहुत मुश्किल हो जाता है Nifty का भी आप एक पर level देखलो Nifty का वैसे flat होता है अगर उपर जाता है by chance तो यहां पर हमारी selling है any level above 7780 यहां पर आपको मिलेगा rejection यहां इसके उपर कहीं पर भी rejection मिला आपको sell कर देना है towards 7420 तीक है 300 point की movement Nifty में गल मिलेगी आपको scenario number two दो-दो scenario है है हमारे पास और कुछ है नहीं scenario है scenario number two Nifty gap down होता है कहीं पर भी पहले 30 minutes में यह 7403 के नीचे आजाना चाहिए यहा फिर सीधा gap down ही 200 point हो 7403 के नीचे then we will blindly sell it okay provided that bank Nifty also stays below S1 16200 के नीचे if this together stay below then मेरा यह 100% sale है okay blindly sell मेरा बनेगा Nifty में 7,400 7,210 तक around 200 points in Nifty this is again my second scenario Nifty कल 7,000 break कर सकता है क्या कर सकता है possible है but हम लोग stop loss trail करेंगे या फिर यहां पर booking करेंगे इसे दरार only two scenarios for Nifty and Bank Nifty यहां पर अगर आता है तो हम confident trade लेंगे अगर नहीं आता है यह scenarios में हमारा नहीं आता है तो हम price action के basis पर scalping ले सकते हो आप अगर आप scalping लेना है तो पहले 10 बज़े से पहले ले लो क्योंकि मेरा जो view है यह जो भी movement देगा न 10 बज़े मतलब 9,20 9,25 से जो movement चालू करेगा ideally वो 15-20 minute हो उसी direction में रहेगा positive हो या negative हो ठीक है उसी direction में रहेगा तो आप 5 minute के अंदर 50-60 लेके निकल जाओ बड़ा lot लगा के निकल जाओ एक दो trade करके उससे ज्यादा कोई करने का फायदा नहीं है market इतना volatile है और किस-किस को याद है मैंने जब Thursday का video बनाया था रात को तो मैंने बूला था मैं पहले सबको बूलता के 8000 यह ब्रेक करेगा तो market बहुत बूरा condition में जाएगा और मैंने गान 50% का confident level दिया था 7400 to 7600 वाला level था that is broken that is almost broken अगर यह ब्रेक हो गया तो मैंने बोला था market बहुत dangerous situation में जाएगा तो nifty हम लोग कहां पे देख रहे है nifty को we are looking at 6400 now because the GAN 50% confidence level is around this 6400 तो nifty अभी जहां पे है it will fall down another thousand point for sure और 1000 point की अभी मेरा 8000 level तूट गया और value money value zone भी सब तूट गया है मैंने बोला था market कुछ भी हो सकता है इसके नीचे जाएगा तो थोड़ा dangerous होगा आप देखना 6400 भी यह market mostly आएगा आएगा यह ठीक है तो मैंने अगर आपको Thursday की वीडियो याद है मैंने थोड़ा यह guess कर लिया था जबकि मैंने BTS लिया नहीं था बड़े बड़े बंदों ने BTS लिया था हम लोग buying करने वाले थे investment के पपस से बड़ मैंने बोला था एक हपता और postpone कर रहे हम buying तो हम यह हपता भी कोई value investing नहीं करेंगे मार्केट को settle होने देंगे यह 6500 6600 6600 की level इसा मेरे को लग रहा है यह हपते मैं गलत भी हो सकता हूं बट ऐसा लग रहा है उसके बाद देखेंगे के invest करना है या नहीं करना है मुझे पता नहीं तब तक क्या बचेगा क्या नहीं बचेगा बट यह level थोड़ा अभी आएगा अपने बास बागी जह मता दी अभी और आपके साथ mixed up है तो यह दो सिनारियों में उसी level पे sell करना देखते है मातादी भोले नात के क्रिपा रहेगी तो हमको कल भी उसी level पे Friday जैसे confident sell और sell मिलेंगे buy कल के लिए कुछ है नहीं बीच में आएंगे बट मेरे लिए कल buy का कुछ ideally scenario बनता नहीं होगा भी तो मैं थोड़ा डर डर के लूँगा बट यह दो सिनारियों में हम sell ले सकते हैं बाकी global market को watch करते रहना फिर हम देखेंगे morning में कुछ view change हो जाता है तो मैं channel में डाल दूँगा Okay, thank you very much